हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे Ap Money का। अगर आप Super Distributor लिए हुए हैं तो आईडी कैसे लॉगिन करें, अपना बैलेंस कैसे चेक करें और पासवर्ड कैसे रीसेट करें, Retailer कैसे बनाएं और अपने अमाउंट कमीशन को Retailer को सेंड कैसे करें, और बा-, बस सारी जानकारी इस वीडियो में बताया गया है, ठीक है। तो एपी पार्टनर, Ap Money और एपी पार्टनर एक ही एप्लीकेशन है। यहाँ प्ले स्टोर पे आप आइए, प्ले स्टोर पे आने के बाद से Ap Money सर्च कीजिए या एपी पार्टनर, ठीक है। Ap Money यहाँ पे है या एपी पार्टनर, कोई भी सर्च कीजिए। जैसे आप सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे Ap Money पार्टनर आ जाएगा। यहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद से आपको आईडी पासवर्ड लॉगिन करना है। जैसे ही आप इंस्टॉल कीजिएगा तो उस पर आईडी और पासवर्ड आएगा। आईडी में हमेशा मोबाइल नंबर रहता है और पासवर्ड कंपनी द्वारा भेजा जाता है। जैसे आप आईडी और पासवर्ड अपना परमिशन वगैरह चालू करके जब स्टार्ट करते हैं तो आपका डैशबोर्ड इस टाइप से खुलता है, ठीक है। जैसे ही ये पहले आईडी ओपन हो तो सबसे पहले आपको अपना पासवर्ड को चेंज कर लेना होता है, ठीक है। तो पासवर्ड चेंज करने के लिए सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद से यहाँ पे चेंज पासवर्ड है, चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है। ओल्ड पासवर्ड जो कंपनी द्वारा भेजा गया वो नया पासवर्ड में अपना नया पासवर्ड डालें, फिर कंफर्म में सेम पासवर्ड डालें और यहाँ से सबमिट कर लें, आपका नया पासवर्ड <clears throat> चेंज हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका वॉलेट का पैसा बैलेंस चेक करना है तो यहाँ पे बैलेंस चेक का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका बैलेंस यहाँ पे शो कर देगा, या ऊपर से नीचे ऐसे डिस्प्ले को स्क्रैप कीजिएगा तो भी आपका बैलेंस शो कर देगा, ठीक है। अगर अपना <clears throat> स्टेटमेंट देखना चाहते हैं तो यहाँ से स्टेटमेंट में आके देख सकते हैं। ट्रांजैक्शन समरी, आज के डेट में इतना कमीशन आया है, कमीशन व्यू रिपोर्ट अपना जो भी देखना है देख सकते हैं, ठीक है। और बा-, बाकी सारा चीज़ है यहाँ पे आप समझ सकते हैं। इसके अलावा आप फिर आपको लैंग्वेज सेटिंग है, आ, आ, के वाई सी अपडेट है, सर्टिफिकेट वगैरह, एग्रीमेंट, और यहाँ पे भी सेटिंग का ऑप्शन है, अदर का ऑप्शन है। अदर्स में जाके चेक कर लीजिए कि आपका कमीशन क्या सेट है। यहाँ पे चेक कर सकते हैं अपना कमीशन, कि आपको कमीशन क्या मिल रहा है और <clears throat> आप कितने अपने Retailer को दे रहे हैं, ठीक है। जैसे पोस्ट पेड का यहाँ से आप कमीशन सेट कर रहे हैं, ठीक है। ये हो गया। अब हमको देखना है कि आईडी कैसे बनाना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आईडी बनाने के लिए हम बैक सॉरी यहाँ पे जो नीचे, अ, चार आइकन दिया हुआ है तो यहाँ से ही आईडी बनता है, ठीक है। यहाँ पे थ्री डॉट वाले पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा क्रिएट यूजर्स का, ठीक है। क्रिएट यूजर्स में क्लिक कीजिए। यहाँ पे सेलेक्ट यूजर टाइप, आपको क्या बनाना है, आपको Retailer बनाना है या Distributor बनाना है या मास्टर बनाना है, जो भी आईडी बनाना है उस पर टिक लगा लेना है। अगर Retailer बनाना है तो यहाँ पर Retailer पर टिक लगा लेना है। यहाँ पर Retailer ऑप्शन आ गया। यूजर आईडी में मोबाइल नंबर डालना है, फुल नेम में जिनका आईडी आप बना रहे हैं उनका नाम डालना है। मोबाइल नंबर में यूजर आईडी में जो मोबाइल नंबर डाले हैं सेम वही मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। एड्रेस में उनका एड्रेस डाल देना है, ईमेल आईडी डाल देना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट कीजिएगा उनको आईडी पासवर्ड चला जाएगा। उसके अलावा आईडी क्रिएट करने का ऑप्शन हो गया। यहाँ पे Retailer लिस्ट है, Distributor लिस्ट है, Master Distributor लिस्ट है। यहाँ से आप लिस्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है, कि आपके डिस्ट्रीब्यू आपके नीचे Distributor कितने हैं, Retailer कितने हैं और उनके वॉलेट में अमाउंट कितना है। अगर आपको कमीशन आ गया है, अगर कुछ कमीशन आया है अपने Retailer को देना चाहते हैं, यहाँ पे क्रेडिट का ऑप्शन है, क्रेडिट पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे यूजर आईडी जिनके जिनको भी डालना है उनका मोबाइल नंबर डाल दीजिए। पेमेंट मेथड में और कैश ही लिख दीजिए, जो भी आप लिख सकते हैं। जो अमाउंट डालना है अमाउंट, रिसीव अमाउंट सेम वही डाल दीजिए। पेमेंट मेथड कैश पे फोन जो भी करना है वो करके यहाँ पे क्रेडिट बैलेंस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा, ठीक है, उस Retailer को पैसा चला जाएगा। उस Retailer से आप पैसा लेके अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे फिर हम होम पे आ जाएंगे। बैक होना है तो यहाँ पे होम पे आ जाना है। जैसे मैं होम पे आइएगा तो यहाँ पे आपको बहुत सारा सर्विसेज मिलता है, जो सर्विस आप यूज नहीं कर सकते हैं, केवल Retailer यूज कर सकते हैं और Super Distributor ये चीज़ यूज नहीं कर सकते। सुपर केवल Retailer आईडी बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐड मनी, आप भी ऐड मनी करके अपने Retailer को दे सकते हैं। ऐड मनी देखिए यहाँ पे पेमेंट रिक्वेस्ट, यूपीआई और सीसी वेन्यू, तो यहाँ पे आपको जो भी मेथड से अपना पेमेंट लेना है आप ले सकते हैं। यहाँ पे फोर आइकन एक होम हो गया, यहाँ से आईडी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे हिस्ट्री वगैरह जो भी है वो चीज़ आप चेक कर सकते हैं। सेटिंग में आके जो भी आप चीज़ है ये चीज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। और जिनको भी Super Distributor ID चाहिए वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा मोबाइल नंबर है। और जो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें। Thank you. और मैं जाते जाते एक चीज़ और बता दूं, अगर आपको कस्टमर केयर का नंबर चाहिए तो होम पेज पे आ जाइए। यहाँ पे देखिए एक आइकन बना हुआ है ऊपर, इस पर क्लिक कीजिए। <clears throat> जैसे ही क्लिक कीजिएगा live chat, WhatsApp chat, customer care के कॉलिंग, सबसे सिंपल सा जो भी प्रॉब्लम है WhatsApp पे आइए और <clears throat> अपना प्रॉब्लम यहाँ पे सिंपल सा लिख दीजिए कि सर मेरा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ये है, मेरे इस नंबर पे ये प्रॉब्लम है, और सेंड कर दीजिए, सारा सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।